Good morning students, आज हम class 4th की English का lesson number 2 करेंगे, जिसका नाम है a wise crab, wise का मतलब होता है भुद्धिमान, crab होता है कैकड़ा, तो a wise crab का मतलब हुआ भुद्धिमान, कैकड़ा, तो हम लेसन शुरू करते हैं, Once upon a time, there lived a stalk by the side of a pond, pond बोलती है तलाब को, और stalk होता है सारस, ठीक है, तो एक समय की बात थी, एक तलाब के किनारे एक सारस रहता था, there were plenty of fish in the pond, and the stalk had enough to eat, वहाँ उस तलाब में बहुत सारी मचलिया थी, और वो सारस के खाने के लिए काफी थी, Year past, the stalk grew old and weak, साल बीते के और जो सारस था वो बुड़ा और कमजोर होता गया, if he found it difficult to catch all the fish he wanted for his food, अब उसके लिए उन मचलियों को अपने खाने के लिए पकड़ना मुश्किल हो चुका था, At times, he had to go without food, he feared he would die of starvation, starvation बोलते है बुखमरी को, इस बार उसे उस तलाब से बिना खाने के ही जाना पड़ा और उसे डर था कि अब वो बुखमरी से मर जाएगा, The stock thought of a plan, अब उस सारस ने एक plan के बारे में सोचा, He stood by the side of the pond looking sad, वो उस तलाब के किनारे पे दुखी होकर खड़ा हो गया, He did not even try to catch the fish which went passing him, उसके पास से जितनी भी मचलियों गुजर रही थी उसने उनको पकड़ने की कोशिश भी नहीं की, The fish, frogs and the crab in the pond noticed how sad the stock looked and wonder what had happened to him, वहाँ जितनी भी मचलियां, frogs और crabs से वो सभी उसको notice कर रहे थे और सोच रहे थे कि यह इसके साथ आकिर ऐसा क्या हुआ है कि यतना दुखी है, A big crab went up to him and asked why do you look so sad, why are you not taking your food, अब एक बड़ा सा कैकड़ा उसके पास आया और उसने उसको बोला कि तुम इतने दुखी क्यों दिख रहे हो, तुम अपना खाना क्यों नहीं ले रहे है, The stock replied, I have spent all my life by the side of this pond, The stock ने बताया कि मैंने अपनी पूरी जिंदकी इस तलाब के किनारे पर बिताई है, I have always been happy, मैं हमेशा खुश रहा हूँ, Now things are going to change, All the fish in the pond will soon die and I shall be left without food, अब समय अब जो टाइम है वो चेंज हो रहा है, जितनी भी इस पॉन में इस तला में मचलिया हैं वो जल्दी मरने वाली है, And I shall be left without food, और मैं बिना खाने के रहने वाला हूँ, बच्चों आज हम यह लेसन यही तक पढ़ेंगे बागी हम आग को आगे पढ़ाएंगे, Thank you